वर्धा जिले में तीन मार्केट कमेटियों में हिंगनघाट, समुद्रपुर और आर्वी में चुनाव हो रहा है। मार्केट कमेटी के चुनाव के लिए वास्तविक मतदान चल रहा है। सुबह बारिश होने के कारण मतदाता मतदान केंद्र नहीं पहुंचे, लेकिन अब बारिश थमने से मतदाताओं की भीड़ उमड़ रही है।
हिंगनघाट बाजार कमेटी में एनसीपी पार्टी के दो अलग अलग गुट आपस में लड़ रहे हैं। इधर एनसीपी के पूर्व अध्यक्ष सुधीर कोठारी ने बीजेपी से हाथ मिलाने से एनसीपी का दूसरा गठ चुनाव मैदान में कूद गया है। राकंपा के पूर्व विधायक राजू तिमांडे के अलग गुट बना के चुनाव में रंगत ला दी गई है। पूर्व अध्यक्ष सुधीर कोठारी के लिए यह लड़ाई प्रतिष्ठित हो गई है। बीजेपी विधायक समीर कुनावार के लिए भी यह लड़ाई अहम है। समुद्रपुर में बीजेपी और एनसीपी के हाथ मिलाने के बाद यहां कांग्रेस अलग अलग चुनाव लड़ रही है। चूंकि विधानसभा क्षेत्र हिंगनघाट है, इसलिए विधायक समीर कुनावार इस स्थान पर अपनी ताकत लगा रहे हैं। जैसा कि चार मार्केट कमेटियों में बीजेपी पहले ही हार चुकी है, बीजेपी ने इन मार्केट कमेटी पर अपना ध्यान केंद्रित किया है। कांग्रेस के पूर्व विधायक अमर काले ने आज तक आर्वी बाजार कमेटी में अपना दबदबा कायम रखा है, लेकिन इस बार बीजेपी विधायक दादाराव केचे ने स्थानीय गुट से हाथ मिलाकर अपना पैनल चुनाव में उतारा है। यहाँ आजी माजी विधायक के लिए यह चुनाव अहम है। INBCN news के लिए हिंगनघाट से रवि यनोरकर की रिपोर्ट।